Hey guys, welcome to StudyIQ. Now recently अगस्त 2020 में पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है जनरल बाजवा, ये गए सऊदी अरेबिया में to improve the relations between Pakistan and Saudi Arabia. Recently आपको पता होगा कि बहुत से इश्यूज़ की वजह से कश्मीर इशू, ओआईसी इशू, उसके अलावा जो बात चल रही है कि पाकिस्तान, टर्की, ईरान कुछ और कंट्रीज़ के साथ मिलकर ओआईसी के बाहर एक पैरेलल ग्रुप बनाएगा मुस्लिम कंट्रीज़ का, तो ये सब जो इश्यूज़ हैं जिनको लेकर पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया में डिफरेंसेस काफ़ी बढ़ गए थे, इन डिफरेंसेस को मिटाने की कोशिश करने के लिए गए थे जनरल बाजवा। नाउ जो ये विजिट है ये कंप्लीट डिजास्टर साबित हुई है। सऊदी अरेबिया ने कोई स्टेटमेंट नहीं दी रिगार्डिंग पाकिस्तान लोन, ये नहीं कहा कि पाकिस्तान का जो ऑयल डिफर्ड पेमेंट सिस्टम है जो सऊदी अरेबिया ने रिवोक कर दिया है इसको रीइंस्टेट करेंगे। और सबसे बड़ी इंसल्ट ये है कि सऊदी अरेबिया में आज के समय जो पावर संभाल रहे हैं इनके deputy prime minister crown prince Mohammed bin Salman, इन्होंने पाकिस्तान चीफ से मिलने से भी मना कर दिया, इनके साथ कोई मीटिंग शेड्यूल नहीं हो पाई इनकी। तो डिस्कस करेंगे यहाँ पर इसका मतलब क्या है, what it means for India, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin go to Google Play Store, download the StudyIQ education app और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं हमारा flagship यूपीएससी कोर्स जिसके लिए ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है। And don't forget to subscribe to StudyIQ and press the bell icon. So recently मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट और इनकी आर्मी डिवाइडेड है अबाउट सऊदी अरेबिया। एक तरफ जो पाकिस्तान की सरकार है जहां पे इनके प्राइम मिनिस्टर हैं, इनके विदेश मंत्री हैं, वो रेगुलरली ऐसी स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि पाकिस्तान ओआईसी के बाहर टर्की, ईरान, मलेशिया और कुछ और कंट्रीज़ के साथ जो अपनी कॉपरेशन है ये बढ़ाएगा और ओआईसी या तो सेकंड सीट ले लेगा या फिर कई कंट्रीज ओआईसी को छोड़कर एक नया ब्लॉक बना लेंगी। और ऑब्वियसली ये सब सुन के सऊदी अरेबिया खुश नहीं है क्योंकि ओआईसी मतलब कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन जिसके हेडक्वार्टर्स हैं इन जेडा, इसको लीड करता है सऊदी अरेबिया। नाउ पाकिस्तानी आर्मी ये जानती है कि सऊदी अरेबिया की आवश्यकता अभी भी पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा है और even after Imran Khan government ends, क्योंकि आप अगर सोच कर देखें इमरान खान की मैक्सिमम कितनी टर्म्स होंगी, एक टर्म, दो टर्म, मगर पाकिस्तान की जो आर्मी है ये बहुत ही लंबे समय तक, पचासियों साल तक पाकिस्तान का मेन पावर सेंटर रहने वाली है। तो इन्हें पता है कि लॉन्ग टर्म में Saudi Arabia is vital for Pakistan, क्योंकि ऑलरेडी आप अगर देखो पाकिस्तान के जो करेंसी रिजर्व है ये इस वक्त हैं सिर्फ 11 बिलियन डॉलर्स के आसपास और आने वाले 12 महीनों में पाकिस्तान को टोटल 9 बिलियन डॉलर्स वर्थ के इंटरनेशनल लोन्स चुकाने हैं। क्योंकि आप अगर पिछले दो साल में देखो तो पाकिस्तान की सरकार ने टोटल 29.2 बिलियन डॉलर्स के लोन बोरो किए हैं from a variety of countries and financial institutions. यहाँ पर आप देख पाओगे ये पाकिस्तानी न्यूज़पेपर है दी एक्सप्रेस ट्रिब्यून। अगर हम सिर्फ इसी फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो इसी फाइनेंशियल ईयर में पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने 13 बिलियन डॉलर्स का उधार ले लिया है और पाकिस्तान की इकोनॉमी ये सस्टेन कर नहीं पाएगी, क्योंकि जब आप बहुत सारा लोन लेते हो तो आपको डेट सर्विसिंग करनी होती है, मतलब कि उसका आपको इंटरेस्ट पे करना होता है। और आज के समय पाकिस्तान की हालत इतनी ख़राब है कि अगर इनको सऊदी असिस्टेंस नहीं मिली तो ये अपना इंटरेस्ट भी पे नहीं कर पाएंगे इन द फोरसीएबल फ्यूचर। तो ये सब रियलिटी पाकिस्तान के आर्मी चीफ समझते हैं और इसलिए ये गए सऊदी अरेबिया में। इनकी कोशिश यहाँ पर ये थी कि जो ऑयल डेफर्ड पेमेंट का सिस्टम है, मतलब कि सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान को ये कहा था इन 2018 कि आप हमसे ऑयल परचेज कर लो, ऑयल की जो पेमेंट है ये आराम से काफ़ी लंबे समय में करते रहना और इसमें आपका इंटरेस्ट भी ना के बराबर लगेगा। तो टोटल पाकिस्तान को इन्होंने 3.2 बिलियन डॉलर्स का oil deferred payment system provide किया था और इस सब के अलावा 3 बिलियन डॉलर्स पार्क किए थे पाकिस्तानी बैंक्स में at very low interest rate. अब इसमें से सऊदी अरेबिया 1 बिलियन वापस ले चुका है इस लोन में से और जो ऑयल डेफर्ड पेमेंट है ये भी एंड कर दी जा चुकी है। सो पाकिस्तान के आर्मी चीफ की कोशिश ये थी कि जो भी ये डैमेज हुआ है ये रिवर्स हो जाए for the betterment of the Pakistani economy. मगर देखिए शॉकिंगली यहाँ पर हमको अब पता लग रहा है कि सऊदी अरेबिया पाकिस्तान से किस हद तक नाराज़ है और दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस किस हद तक खराब हो चुके हैं। सऊदी अरेबिया के जो क्राउन प्रिंस है मोहम्मद बिन सलमान, ये पाकिस्तान के आर्मी चीफ से मिलने भी नहीं आए, इवन दो शेड्यूल किया गया था कि दोनों की यहाँ पर मीटिंग होगी और एक ये भी प्रोग्राम था कि जनरल बाजवा को एक मेडल प्रोवाइड किया जाएगा फ्रॉम रियाद। तो दोनों जो ये चीज़ें थी, मीटिंग विद मोहम्मद बिन सलमान ये भी नहीं हुई और जनरल बाजवा को जो मेडल प्रोवाइड करना था ये भी कैंसिल कर दिया गया। This is a huge disaster for Pakistan. ये जो पूरी विजिट थी it is a complete failure. तो इसका मतलब देखिए ये है कि most probably Saudi Arabia in the near future बाकी के जो बचे हुए 2 बिलियन डॉलर जो अभी पार्क कर रखे हैं पाकिस्तान के बैंक में, ये भी ये वापस मांगेंगे और काफ़ी लंबे समय तक, एटलीस्ट आने वाले 5 या 6 साल तक सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के रिलेशंस मोस्ट प्रॉब्ली ख़राब रहने वाले हैं, अनलेस पाकिस्तान यहाँ पे ऑफर करता है कि वो अपनी आर्मी भेजेंगे टू सऊदी अरेबिया या फिर बढ़ चढ़ के सऊदी अरेबिया की जो डिमांड्स हैं ओआईसी को लेकर, टर्की ईरान को लेकर, वहाँ पे पाकिस्तान अगर सपोर्ट नहीं करता तो मोस्ट प्रॉब्ली पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के रिलेशंस आने वाले समय में खराब ही होते रहेंगे। Now this is a great news for India, क्योंकि एक तरफ जब पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के रिलेशंस खराब हो रहे हैं, साथ साथ आप नोटिस करेंगे कि इंडिया और सऊदी अरेबिया अपने रिलेशंस को और स्ट्रेंथन कर रही हैं। रिसेंटली इंडिया और सऊदी अरेबिया ने ओपन किया था highest form of strategic partnership council, जो सऊदी अरेबिया की विजन 2030 है। इसमें उन्होंने ये कहा है कि 8 देश हैं जिनके साथ ये स्ट्रेटेजिक पार्टनर चाहते हैं फॉर द नियर फ्यूचर। ये जो 8 देश हैं ये यहाँ पे आपके सामने हैं, India, China, United Kingdom, USA, France, Germany, South Korea and Japan. तो देखो सऊदी अरेबिया के जो ग्रैंड स्ट्रेटेजिक प्लान्स हैं उसमें ऑलरेडी इंडिया की काफ़ी बड़ी एक जगह है। इंडिया को बस यहाँ पर यह करना है कि जो डिफरेंसेस बढ़ रहे हैं between Pakistan and Saudi Arabia यहाँ पर जो गैप बन गया है ये इंडिया फिल कर सकता है। India can become a very important partner for Saudi Arabia और ये इंडियन फॉरेन पॉलिसी में एक बहुत ही बड़ा चेंज होगा, क्योंकि इससे पहले आप अगर देखो तो इंडिया को बहुत ही डेलिकेटली अपने रिलेशन जो है विद इसराइल ये मैनेज करने होते थे जब इंडिया डील करता था with West Asia, primarily Gulf countries के साथ। मगर एक तरफ हम देख रहे हैं कि इसराइल को भी एक्सेप्टेंस मिल रही है इन गल्फ रीजन, दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के जो हिस्टोरिक रिलेशंस हैं ये भी काफ़ी हद तक ख़राब हो चुके हैं। हो सकता है कि इन द फ्यूचर सऊदी अरेबिया और इंडिया अपनी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को एक नए लेवल पर लेकर जाए और ग्रैंड स्केल पर नेवी, एयरफोर्स और मिलिट्री एक्सरसाइजेज भी करनी स्टार्ट कर दे। It can very much happen. Now India के अलावा इस पूरे एपिसोड से और कौन-कौन सी कंट्रीज बेनिफिट करेंगी? प्राइमरली दो देश हैं, एक तो है चाइना और दूसरा टर्की। सिंस पाकिस्तान की जो ऑब्सेशन है विद कश्मीर, इसकी वजह से ये अपने रिलेशंस विद सऊदी अरेबिया ये भी ख़राब कर रहे हैं। इसका डायरेक्ट बेनिफिशियरी होगा चाइना। अब पाकिस्तान और भी ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाएगा ऑन चाइना। ऑब्वियसली जो इनको लोन की मैनेजमेंट करनी है, इंटरेस्ट रेट चुकाने हैं, उसके लिए इन द फ्यूचर वो चाइना से ही और लोन लेते रहेंगे। और आप कह सकते हैं आने वाले पाँच से दस साल में पाकिस्तान कंप्लीटली डिपेंडेंट हो जाएगा ऑन चाइना। चाइना के अलावा इकोनॉमिक एस्पेक्ट में पाकिस्तान का और कोई सहारा नहीं होगा, at least in the region. Now second country है यहाँ पर टर्की। देखो टर्की के जो इंटेंशंस हैं वो काफ़ी हद तक ओपन है। टर्की डिपेंडेंट नहीं है ऑन सऊदी अरेबिया, उनकी इकोनॉमी काफ़ी रोबस्ट है और टर्की चाहता भी है कि ओआईसी में डिवीजन हो जाए और टर्की लीड करे एक नया इस्लामिक ब्लॉक। तो जितने डिफरेंसेस सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान में बढ़ेंगे उसका डायरेक्ट बेनिफिशरी होगा टर्की। अब देखो क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि पाकिस्तान इस ह्यूमिलिएशन का रिएक्शन कैसे देगा? क्या पाकिस्तान अगली ओआईसी की जो समिट है उसको अटेंड नहीं करेगा, या फिर जो अपना इवेंचुअल ओआईसी पुल आउट है इसको ज़रा जल्दी कर लेंगे? ये देखना होगा कि अभी के लिए पाकिस्तान इस पर रिएक्ट कैसे करेगा। सो ये है एंड इस वीडियो का। Thanks for listening and as always God bless you all.